सबको जय यीशु की। प्रभु यीशु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नव जीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन का ईश्वर का वचन को सुनने के लिए, समझने के लिए, उन वचनों के अनुसार जीवन व्यतीत करने की शक्ति सामर्थ्य मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज फरवरी की सत्रह तारीख है, यानी कि शनिवार है, और आज के दिन में प्रभु का मुख्य संदेश यह है कि प्रभु पापियों को पश्चाताप करने के लिए बुलाने आया। प्रभु यीशु का मिशन कार्य था, प्रभु यीशु का मिशन कार्य था पापियों को बचाना। ईश्वर ने कभी नहीं चाहा कि कोई पापी बर्बाद हो, उसका नाश हो, उसका विनाश हो। नहीं, ईश्वर ने चाहा कि हर एक पापी के लिए मौका दिया जाए बचने के लिए। इसलिए प्रभु यीशु को उन्होंने इस धरती पर मुक्तिदाता के रूप में भेजा, जिससे जो कोई भी व्यक्ति उसमें विश्वास करता है उसका सर्वनाश ना हो, बल्कि उसे अनंत जीवन मिले। इसलिए प्रभु यीशु मसीह इस धरती पर पापियों की खोज करते हुए आया और इस बात का ऐलान प्रभु ने किया, मैं धर्मियों के लिए नहीं, धर्मियों के लिए नहीं, बल्कि पापियों को पश्चाताप करने के लिए बुलाने आया हूँ। रोगियों को वैद्य की जरूरत होती है, निरोगों को नहीं। इसलिए प्रभु यीशु मसीह हर एक पापी की खोज करते हुए पापी को पश्चाताप करने के लिए, बुलाने के लिए इस दुनिया में आया। आज के दिन में भाइयों बहनों, हम सभी प्रभु के सामने बड़ी ईमानदारी से स्वीकार करें, प्रभु मैं वह पापी हूँ जिस पापी की खोज करते हुए आप इस दुनिया में आए। मैं बचना चाहता हूँ और मुझे बचाने वाला सिर्फ और सिर्फ प्रभु मसीह आप हैं। आपके सिवा मुझे दूसरा कोई बचा नहीं सकता। मैं स्वीकार करता हूँ प्रभु कि आप ही मेरा उद्धार करता है, आप ही मेरा मुक्तिदाता है, आप ही मुझे बचाने वाले हैं। मुझे बचाइए, पाप के गहरे गर्त में से मुझे बाहर निकालिए, मुझे बचाइए। प्रभु से हम प्रार्थना करें। आज के दिन में प्रभु हमें सिखाता है कि हमें पश्चाताप करना कितना ज़रूरी है। अपने पापों को एहसास करते हुए, पापों के लिए पश्चाताप करते हुए पश्चाताप करना बहुत ही ज़रूरी है। पश्चाताप के बगैर कोई भी कोई भी बच नहीं सकता। प्रभु यीशु ने स्वयं कहा, पश्चाताप नहीं करोगे तो नष्ट हो जाओगे, बर्बाद हो जाओगे। इसलिए प्रभु की इस, इन बातों को मन में रखते हुए हम पश्चाताप करें, सच्चा पश्चाताप के साथ प्रभु के पास लौट के जाएं। पश्चाताप के बिना प्रभु हमें नहीं बचा सकते हैं। प्रभु बचाने के लिए आया, लेकिन हमें हमारा काम करना, हमारा काम है पश्चाताप करना। प्रायश्चित प्रभु यीशु ने किया, क्रूस प्रभु यीशु मसीह ने उठाया, दुख प्रभु यीशु मसीह ने उठाया, हमारे पापों की सजा प्रभु यीशु ने भोगी है। हमें प्रभु यीशु मसीह के प्रायश्चित का फल जब मुक्ति प्राप्त करना हो, उसके लिए हमें सिर्फ और सिर्फ सच्चा पश्चाताप करना है। और पश्चाताप कैसे करें, पश्चाताप कैसे करें, इस बात का भी वर्णन आज के दिन में हम सबों को सम्मुख रखा गया है। सबसे पहले अत्याचार दूर करें, यानी कि किसी भी प्रकार से किसी को दुख देने वाली, तकलीफ देने वाली, किसी को चोट पहुंचाने वाली बात या आदत हमारे जीवन में ना हो। अत्याचार दूर रखें, अभियोग नहीं लगाएं, किसी के ऊपर दोष ना लगाएं, किसी का नाम खराब ना करें, किसी को किसी प्रकार से किसी का नाम खराब ना करें, अभियोग ना लगाएं, निंदा ना करें, किसी की किसी को तिरस्कृत ना करें, निंदा ना करें, किसी को नीचे ना गिराएं। आगे प्रभु का वचन कहता है, भूखों को खिलाएं, जो भूखा है उसको खिलाएं, हमारी रोटी उनके साथ बांट के खाएं, जो भूखा प्यासा है उसको खिलाएं पिलाएं। ऐसा एक उपवास और पश्चाताप प्रभु चाहता है। पद दलितों को तृप्त करें, पद दलितों को तृप्त करें, विश्राम दिवस का पालन करें। वह बड़ी महत्वपूर्ण बात है, विश्राम दिवस का पालन करें। इसके बारे में मैं थोड़ा गहराई में आप सभी लोगों को आज के पहले पार्ट में से वचन पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। यहाँ पर लिखा है, यदि तुम विश्राम दिवस का नियम भंग करना छोड़ दोगे, यदि तुम विश्राम दिवस का नियम भंग करना छोड़ दोगे, उस पावन दिवस को कारोबार नहीं करोगे, यदि तुम उसे आनंद का दिन प्रभु को अर्पित तथा प्रिय दिवस समझोगे, यदि उसके आदर में यात्रा पर नहीं जाओगे, अपना कारोबार नहीं करोगे और निरर्थक बातें नहीं करोगे, तो तुम्हें प्रभु का आनंद प्राप्त होगा। यानी कि विश्राम का दिन, यानी कि साबत का दिन, इतवार का दिन, संडे का दिन, इस दिन का नियम का पालन करने के लिए प्रभु हमें बताता है। यदि उसका पालन करोगे तो हमें कितने सारी आशीषें मिलेंगी। पालन नहीं करने से कितना कुछ हमारे जीवन में नुकसान हो सकता है, इस बारे में प्रभु हमें आज के दिन में समझाता है। तो भाइयों बहनों, प्रभु का वचन हम सभी ग्रहण करें, प्रभु का वचन अपने दिल में रखें, उस पर मनन चिंतन करें और प्रभु ने क्या कहा है उस बात पर सोच विचार करते हुए जो उचित है वह उस कार्य को हम करने के लिए निरंतर आगे बढ़ें, तत्पर रहें, तैयार रहें और प्रभु की आशीषों को हम सभी बटोरते रहें, प्राप्त करते रहें। उस वही प्रभु से हम प्रार्थना करें, विश्राम दिवस के नियम के अनुसार उसका पालन करते हुए प्रभु के साथ जुड़े रहने की कृपा, शक्ति, सामर्थ्य मांगें। आमीन।